नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है। देखिएगा, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं केमिस्ट्री मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ये देखिए आपका इंपॉर्टेंट है JTET, CTET, SSC, रेलवे। ये देखिए आपका पार्ट नंबर टू वीडियो है। इसके पहले हम पार्ट वन का वीडियो बनाए हैं, जो नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, वहां से जाके आप लोग सबसे पहले देख लें। ये देखिए क्लास आपका seven, eight, nine, ten, eleven, twelve plus upper class के लिए भी ये केमिस्ट्री क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए रखता है, अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइए देखिए हम स्टार्ट करते हैं। पार्ट वन में बताए थे केमिस्ट्री के पिता कौन होते हैं। आप जाइए और हम और हमारा पार्ट वन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, और साथ ही साथ आप जा सकते हैं हमारे प्लेलिस्ट में। हमारे चैनल जाने के बाद जाइएगा प्लेलिस्ट में, वहां से आपको हर चीज जो भी वीडियो बनाए रिलेटेड आपको उसका एक ही वीडियो टाइप का बहुत सारा वीडियो आपको मिल जाएगा, ताकि आप बहुत सारे वीडियो को देख सकते हैं। देखिए वॉइस का भी, नरेशन का है, मॉडल वर्ब्स का है, और आपको देखिए फिजिक्स का है, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री का भी क्वेश्चन वहां पे दिया गया है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, पर्यावरण का प्रदूषण करने वाली गैस है। देखिए पर्यावरण को बोलते हैं इसमें इन्वायरमेंट। आपको हम हिंदी लिखा हुआ है, इसका हम इंग्लिश भी बता देंगे ताकि आपको समझने में आसानी हो क्वेश्चंस को। पर्यावरण का प्रदूषण मतलब होता है पॉल्यूट करना, यानी कि पॉल्यूटेड करना, गंदगी। प्रदूषण करने वाली गैस, उस गैस का नाम बताना है। Option A oxygen, option B nitrogen, option C sulphur dioxide, option D भाप, इसको बोलते हैं इंग्लिश में स्टीम। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन कहता है कि पर्यावरण का प्रदूषण, इन्वायरमेंट का जो प्रदूषण होता है, पॉल्यूटेड करने वाली गैस है, उसका नाम बताना है। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर डाइऑक्साइड की भाप। इसका करेक्ट आंसर देखिए हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड। सबसे ज्यादा पर्यावरण का जो है प्रदूषण मतलब गंदा करने वाला, पॉल्यूट करने वाला एनवायरमेंट को, उसका आंसर हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड। मीन्स वन का आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर वीडियो हमारा अच्छा लग रहा है कि लाइक अवश्य कर दें। लाइक करने के बाद शेयर का ऑप्शन देखिए लिखा होगा बगल में, उसको कीजिए आप अधिक से अधिक अपने व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में इसको आप शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोग केमिस्ट्री का, केमिस्ट्री के बारे में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जान सकेंगे। अगर आप वीडियो हमारा ध्यान से देखिएगा तो एक बार में आपको याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू की ओर आते हैं। किस परकर्म से, परकर्म देखिए मतलब होता है प्रोसेस से, इन विच प्रोसेस समुद्र जल मीन देखिए सी ऑफ वाटर से सामान्य लवण, देखिए लवण मतलब क्या हो गया सॉल्ट, मीन जनरल सॉल्ट प्राप्त किया जाता है, मीन्स गेन किया जाता है। माने कौन ऐसा प्रोसेस है जिससे समुद्र का जल सामान्य लवण से सिंपल सॉल्ट उसे प्राप्त किया जाता है।
आइए देखिए ऑप्शन देखते हैं। आपका ए है ऊर्ध्वपातन, ऑप्शन बी वाष्पीकरण, इसको बोलते हैं इंग्लिश में इवापोरेशन, ऑप्शन सी क्रिस्टलन और ऑप्शन डी फिल्ट्रन। तो कौन ऐसा प्रोसेस है जिससे क्या होगा, समुद्र जल से सामान्य लवण क्या होगा, प्राप्त किया जाता है? ऊर्ध्वपातन के द्वारा, वाष्पीकरण के द्वारा, क्रिस्टलन के द्वारा कि फिल्टरन के द्वारा? ध्यान दीजिएगा वो प्रोसेस जो है सामान्य लवण प्राप्त करने का वो होता है देखिए वाष्पीकरण के द्वारा, मीन्स इवापोरोस इवापोरेशन एक प्रोसेस है जिसके द्वारा समुद्र जल से सामान्य लवण प्राप्त की जाती है। अगर आपको जो वीडियो अच्छा लगे आप क्या कर सकते हैं, इसको आप कमेंट करके अवश्य बताएं कि आपको वीडियो कितना अच्छा लगा। और चैनल में अगर फर्स्ट टाइम है, अगर देख रहे हैं तो रेड कलर से लिखा होगा सब्सक्राइब, उसको आप प्रेस कर दीजिएगा। बगल में देखिए बेल आइकन है घंटी, उसको आप दबा दीजिए ताकि कोई वीडियो डाले सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखिए देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर देखिए थर्ड है, कपड़े धोने वाला सोडा क्या है? मतलब ध्यान दीजिए कपड़े जो धोते हैं उस सोडा यानी कि उस केमिकल रासायनिक का आपको बताइए नाम बताना है। ऑप्शन ए सोडियम क्लोराइड इसको बोलते हैं NaCl, option B sodium carbonate, ध्यान दीजिए क्या बोले sodium carbonate, option C sodium bicarbonate और option D calcium carbonate. Question कहता है कपड़े जो धोते हैं वो धोने वाला मीन्स सोडा का नाम, माने उसका केमिकल आप नाम समझ सकते हैं या तो सोडा का क्या नाम है, वही बोलता है देखिए क्या है। कपड़े धोने मतलब क्या होता है, वॉश ऑफ क्लोथ्स, कपड़े धोते हैं उसका नाम बताना, सोडा का केमिकल नेम। ऑप्शन देखिए क्या बताएं, sodium chloride, sodium carbonate, sodium bicarbonate, calcium carbonate. देखिएगा कपड़ा धोने वाला सोडा का नाम होता है सोडियम कार्बोनेट होता है। मीन्स थर्ड का option number B correct answer होगा कि कपड़े धोने वाला सोडा क्या है, उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट कहते हैं उसको। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम कौन सा है? बेकिंग सोडा, देखिए बेकिंग सोडा मीन्स होता है खाने वाला सोडा। ये देखिए थर्ड क्वेश्चन में था कपड़े धोने वाला सोडा, ये बेकिंग सोडा मीन्स होता है खाने वाला सोडा। अब देखिए जब खाते हैं और जब धोते हैं दोनों में अंतर है। अब खाने वाला सोडा एक होता है आपको देखिए कपड़ा धोने वाला सोडा। अब जब बोले बेकिंग सोडा समझ लीजिएगा, अब खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम मीन्स केमिकल नेम आपका पूछ रहा है क्या होगा।
Option A calcium phosphate, option B sodium bicarbonate, option C sodium chloride, option D sodium carbonate. जब देखिए बोला जाए आपको क्वेश्चन में बेकिंग सोडा मीन्स कहते हैं हिंदी में खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम मीन्स केमिकल नेम, अगर बोलेगा कपड़ा धोने वाला सोडा तो कहिएगा सोडियम कार्बोनेट। अगर वही बोल दे आपको बेकिंग सोडा मीन्स खाने वाला सोडा, आप समझिएगा सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या करते इसकी, जब बेकिंग मतलब खाने में सोडा हो तो क्या करते हैं उसको पहले बाय करते हैं। बाय मतलब क्या होता है, खरीदना। आप कोई भी चीज को खाते हैं तो पहले क्या करते हैं, पहले आप खरीदते हैं, खरीदने के बाद खाते हैं। देखिए आपका ट्रिक बता दे रहे हैं कि बाय कीजिए। जब खाने में सोडा बोले आपको मीन्स बोले आपको बेकिंग सोडा, समझिएगा देखिए ऑप्शन बाय का कहाँ है, कौन सा by, sodium bi, sodium bicarbonate. ये देखिए आपका करेक्ट आंसर होगा मीन्स फोर्थ का यहाँ पे देखिए बी जो हो जाएगा बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट। मीन्स खाने वाला सोडा खाइएगा कैसे, जब बाय कीजिएगा, मीन्स सोडियम बाइकार्बोनेट। अगर कहा जाए धोने वाला सोडा, उसका नाम देखिए है केमिकल नाम सोडियम कार्बोनेट है। आइए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फोटोग्राफी में काम आने वाला हाइपो का रासायनिक नाम है। अब देखिए फोटोग्राफी में जब जो फोटो खींचते हैं तो फोटोग्राफी में जो काम करते हैं, जो फोटोग्राफी मतलब फोटो जिनके पास करता है कैमरा, जो काम करते हैं तो आने वाला जो हाइपो होता है उसका बताना रासायनिक नाम मीन्स हो गया देखिए केमिकल नाम उसका बताना है आपको। ऑप्शन ए सिल्वर ब्रोमाइड, क्या सिल्वर ब्रोमाइड होता है। ऑप्शन बी सोडियम थायोसल्फेट, क्या इसका आंसर होगा sodium thiosulphate. Option C sodium phosphate, option D silver nitrate. Question देखिए कहता है फ्रेंड्स कि फोटोग्राफी में काम आने वाला हाइपो का रासायनिक नाम पूछता, मतलब उसका केमिकल नेम क्या है जो फोटोग्राफी में काम आता है। यानी फोटोग्राफी में काम क्या आएगा, सोडियम से काम आएगा। पहला वो ध्यान रखना है सोडियम। अब देखिए दो ऑप्शन में एक सोडियम थायोसल्फेट एक सोडियम फॉस्फेट है। अब देखिएगा यहां बात कहता है कि फोटोग्राफी में हाइपो का रासायनिक नाम क्या हो जाएगा, सोडियम थायोसल्फेट। वो क्या करता है, थायोसल्फेट, सल्फेट के द्वारा वो जब भी फोटोग्राफी होता है तो था था कर कोई चीज को रखता है।
तो फोटोग्राफी में काम आने वाला जो हाइपो का केमिकल नेम हो जाएगा उसका करेक्ट आंसर होगा आपका सोडियम थायोसल्फेट। मीन्स फिफ्थ का आपका बी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। जब भी बोले कि फोटोग्राफी में काम आने वाला हाइपो का केमिकल नेम तो करेक्ट आंसर होगा सोडियम थायोसल्फेट। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हरे फलों को पकाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस है। समझिएगा फ्रेंड्स, बहुत सारे देखते होंगे फल वो कच्चे होते हैं, वो हरा फल हैं। अब कच्चे फल तो कोई खाएँगे नहीं, उनको पकाने के लिए किस चीज का, कौन सा गैस का उपयोग करते हुए कच्चे फल को पकाया जाता है, किस चीज का यूज करते हुए कच्चे जो है हरे फल उसको पकाने के लिए काम आती है। ऑप्शन ए है एथिलीन, ऑप्शन बी है ethane, option C carbon monoxide और ऑप्शन डी एसिटिलीन। अब देखिए पकाना मतलब होता है राइप करना। गैस, हरे फल मतलब देखिए क्या हो गया, ग्रीन फ्रूट्स, उसको पकाना है, उसको राइप करने के लिए कौन सी गैस यहाँ पे प्रयोग की जाती है जो हरे फल आराम से पक जाते हैं, किस चीज को लाया जाता है जो कि हरे फल को पकाने में मदद होती है। देखिए वो गैस का आपका नाम है एथिलीन। एथिलीन गैस जो है उसको यूज करते हुए हरे फल को मीन ग्रीन फ्रूट्स को पकाने में, राइप करने में मदद आता है। मीन्स यहाँ पे देखिएगा एथिलीन का यूज करते हैं। जब फल को पकाने में अगर काम आने वाली गैस है उसका नाम देखिए हो जाएगा एथिलीन। सिक्स का आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, प्राथमिक सोने की शुद्धता है। प्राथमिक सोने, अब देखिए सोने की शुद्धता में कितना में होता है, सोने पूरा प्यूरिफाई हो, पूरा शुद्धता बताया जाए। प्राथमिक मतलब होता है प्राइमरी जो गोल्ड होता है उसकी शुद्धता के बारे में पूछा जा रहा है आपको। देखिएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन ए है 32 carat, option B 24 quartz, option C 24 carat, option D 22 carat. अगर बोला जाए प्राइमरी सोने शुद्धता, अगर उसका शुद्धता के बारे में हो जाए, प्यूरिफाई जो है शुद्धता पर शुद्ध हो, प्यूरिफाई किया जाए तो गोल्ड का जो है 24 कैरेट में बिल्कुल शुद्ध होता है, बिल्कुल अच्छा होता है। कितना में? 24 कैरेट में। तो सोने शुद्धता के बारे में आपको कहा जाए तो आपको ध्यान देना, उसका आंसर हो जाएगा 24 कैरेट, मीन्स सेवेंथ का ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते क्वेश्चन नंबर एट की ओर।
प्रयोगशाला में संश्लिष्ट, संश्लेषित, प्रयोगशाला मीन्स लेबोरेटरी। अब ध्यान दीजिएगा, लेबोरेटरी में संश्ले-, संश्लेषित किया जाने वाला पहला कार्बनिक यौगिक है। यौगिक मतलब होता है कंपाउंड, मीन्स किसी चीज से मिला होना, मीन्स कोई चीज का मिक्सचर होना। सबसे पहला कार्बनिक जो है यौगिक था वो कौन सा था वो बताना है आपको। फिर समझिए क्वेश्चन क्या बोले, लेबोरेटरी में संश्लेषित किया जाने वाला मतलब उसमें कोई वर्क करने वाला पहला कार्बनिक यौगिक था। यौगिक मतलब होता है बहुत सारे लोगों को चीज को मिला देना। Option A urea, option B acetic अम्ल। अब देखिए इसको बोलेंगे एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड क्या कहेंगे देखिए इसको एसिटिक अम्ल को बोलेंगे acetic acid. Option C methane, option D ethylene. तो प्रयोगशाला में लेबोरेटरी में संश्लेषित करने वाला पहला कार्बनिक यौगिक वो आपका देखिए हो जाएगा यूरिया। यूरिया जो सबसे पहला कार्बनिक यौगिक था उसका नाम देखिए हो जाएगा urea. Means option number A eight का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। ह्यूमन बॉडी में मैक्सिमम क्वांटिटी में कौन सा तत्व पाया जाता है, मीन्स कौन सा एलिमेंट पाया जाता है ह्यूमन बॉडी में मैक्सिमम, सबसे ज्यादा, सर्वाधिक मतलब होता है मैक्सिमम। एक ह्यूमन बॉडी में कौन सी तत्व पाई जाती है, मीन्स कौन सा एलिमेंट पाया जाता है ह्यूमन बॉडी में। ऑप्शन ए कार्बन, ध्यान दीजिए क्या बोले, option A carbon. Option B calcium, क्या कैल्शियम पाया जाता है। Option C nitrogen and option D oxygen. Option D oxygen. Human body में मैक्सिमम जो है कौन सा तत्व पाया जाता है, मीन्स कौन सा एलिमेंट पाया जाता है। देखिए option A carbon, option B calcium, nitrogen, option D oxygen. हम लोग देखिए मानव शरीर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाना तत्व, उसका नाम देखिए है ऑक्सीजन। सबसे ज्यादा तत्व पाया जाता है वो आपका देखिए हो जाएगा ऑक्सीजन, सबसे ज्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ते हैं। मानव रक्त, इसको बोलते हैं देखिए ब्लड, रक्त तो क्या बोलते हैं इसमें, ब्लड का पीएच वैल्यू मीन्स पीएच मान जो है वो लगभग कितना होता है। ऑप्शन ए है तीन है, या तो ऑप्शन बी सेवन पॉइंट फाइव है, ऑप्शन सी ट्वेल्व है, ऑप्शन डी सिक्स है।
ह्यूमन एक बॉडी में जो है मानव में यानी कि मनुष्य में रक्त आने की ब्लड, उसका पीएच वैल्यू। अब देखिए पीएच एक नया चीज आया, ध्यान समझिएगा इसके बारे में फ्रेंड्स कि पीएच का फुल फॉर्म होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। इसका वैल्यू मीन्स आपको रक्त का मीन्स ब्लड का पीएच मान बताना है वो कितना होता है, तीन की सेवन पॉइंट फाइव की ट्वेल्व की सिक्स। अगर कहा जाए देखिए पीएच वैल्यू ब्लड यानी कि रक्त का मानव का वो 7.5 होता है, कहीं देखिए आपको मिल जाएगा 7.4 भी मिलेगा। इसमें कहा गया है पीएच वैल्यू लगभग कितना होता है तो 7.5 होता है। तो ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट देखिए कर लीजिएगा इसको आप भी भी आई कर दीजिएगा क्वेश्चन नंबर 10 कि मानव रक्त का ब्लड आने की ब्लड आने के पीएच वैल्यू 7.5 होता है। क्वेश्चन नंबर 11 की ओर बढ़ते हैं। शरीर में अरक्तता, रक्तता की मतलब होता है एनीमिया, और रक्तता का इंग्लिश में बोलते हैं एनीमिया, निम्नलिखित की कमी के कारण होता है। मतलब किस कारण से जो है कमी होता है, कौन सा कोई चीज जो है कमी हो जाता है, मीन्स डिक्रीज हो जाता है, घट जाता है, उस कारण से एनीमिया जो है शरीर में हो जाती है। किसकी कमी के कारण से कौन सी बीमारी होती है? एनीमिया होती है। शरीर में अरक्तता मतलब होता है एनीमिया, किसकी कमी के कारण होता है? ऑप्शन ए आयोडीन, क्या आयोडीन कमी कारण से होती है? Iodine. Option B calcium, option B C potassium, option C potassium, option D लोहा, लोहा means iron, option D iron. तो शरीर में अरक्तता मीन्स एनीमिया किसकी कमी के कारण से, कौन सी चीज का डिक्रीज हो जाता है बॉडी में, इसके कारण से एनीमिया रोग हो जाता है। ध्यान दीजिए, अगर आयरन की कमी हो जाए शरीर में एनीमिया की एनीमिया हो जाता है। तो लोहा, लोहा को क्या बोलते हैं इसमें? आयरन। आयरन की कमी के कारण से अरक्तता आने की एनीमिया होता है। मीन इलेवेंथ का आपका ऑप्शन नंबर डी वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए, एक लाइक अवश्य कर दें और हमारे वीडियो को आप अधिक से अधिक अपने व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में शेयर कर, ताकि और भी लोगों को ये केमिस्ट्री का नॉलेज उनको प्राप्त हो सके। इस कारण चाहते हैं कि आप इसको शेयर अवश्य करें। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर।
आग लगने तथा फैलने की सबसे कम संभावना निम्नलिखित पदार्थ में है। देखिए आग लगने, आग देखिए लगता है किस चीज में, आग में क्या हो गया फायर, आग लगने तथा फैलने मतलब पूरा फैल जाता है कि सबसे कम, लेस पॉसिबिलिटी, कम संभावना मीन्स क्या होता है, लेस पॉसिबिलिटी निम्नलिखित पदार्थ में है। माने कौन सा मटेरियल में जो है सबसे कम संभावना है आग लगने का और इसमें सबसे कम पॉसिबिलिटी है फैलने का। ऑप्शन ए नाइलॉन का अगर पदार्थ हो, option B terrycot, option C सूती and option D polyester. Question देखिए कहता है फ्रेंड्स कि आग लगने तथा फैलने, पूरा फैल जाता है, सबसे कम संभावना लेस पॉसिबिलिटी किस पदार्थ में होती है जो कि आग बहुत रेयर केस में लगे। उसका देखिए करेक्ट आंसर देखिए बनेगा सूती। अब देखिए सूती ऐसा चीज, ऐसा सूती आपका पदार्थ होता है जिसमें आपका आग लगने और फैलने की आपका संभावना बहुत ज्यादा कम होती है। अगर सूती कपड़ा है तो आग बहुत ही रेयर केस में लगेगा और बहुत ही कम लेस पॉसिबिलिटी है कि आग वो फैले। तो यहाँ पदार्थ का नाम क्या हो जाएगा, सूती हो जाएगा। कहा जाता है सूती कपड़ा पहनने से क्या होता है, गर्मी भी लोगों को कम लगती है। ये आपका देखिए मेन लॉजिकल चीज है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा सूती हो जाएगा, इसमें आग जो है लगने और फैलने की संभावना कम होती है सूती पदार्थ में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर बढ़ते हैं। गुब्बारों को उड़ाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस है। गुब्बारों में इसका समझिए, देखिए बैलून, गुब्बारों में इसके क्या हो गया आपका बैलून हो गया। गुब्बारों क्या बोलेंगे, बैलून। ये क्या बोले आपको, गुब्बारे को बोलेंगे इसमें बैलून को उड़ाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस है। मतलब कि बैलून में, गुब्बारा में कौन सी गैस भरी जाती है, ऐसा करने मतलब ये है। ऑप्शन ए नाइट्रोजन क्या भरी जाती है, option B hydrogen, option C helium की ऑप्शन डी वायु, हीलियम। और यहाँ क्या देखिए वो लिखे आपका नाइट्रोजन। यानी क्या बोले हैं, गुब्बारों को उड़ाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस है। मीन्स बैलून को जब उड़ाते हैं, फ्लाई करते हैं, उड़ता है, तो कौन सी गैस उसमें भरी जाती है। देखिए गुब्बारे को उड़ाने के लिए उसमें हीलियम गैस भरी जाती है। अगर बात किया जाए ये एटॉमिक एलिमेंट में, ये देखिए हीलियम देखिए एटॉमिक नंबर इसका टू होता है। अगर सिंबल कहा जाए इसको एच ई सिंबल होता है आपका हीलियम का। तो गुब्बारों को उड़ाने के लिए लाई जाने वाली गैस वो हीलियम होता है।
आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। चाय तथा कॉफी, दो चीज देखिए, चाय मीन्स हो गया टी, कॉफी मीन्स कॉफी बोलते हैं इसमें। चाय तथा कॉफी का मुख्य क्रियाशील घटक है, मतलब मेन सा कंपोनेंट, यहाँ पे मेन कंपोनेंट जो है चाय and coffee, tea and coffee main component of, इसका मेन कंपोनेंट कौन सा है? Option A nicotine, option B chlorophyll, option C caffeine और ऑप्शन डी एस्पेरिन। देखिए समझिए, अगर बात की जाए तंबाकू के बारे में, समझिएगा तंबाकू आपका निकोटीन में पाया जाता है। तंबाकू में क्या पाया जाता है? निकोटीन, यानी ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। देखिए क्लोरोफिल, अब क्लोरोफिल कारण समझते हैं आप कि पत्ता का रंग जो है वो ग्रीन यानी हरा होता है, वो क्लोरोफिल के कारण होता है। अगर ये आया बता दिए इसके बारे में भी आपको। और ऑप्शन सी कैफीन और ऑप्शन डी है एस्पिरिन। ध्यान दीजिएगा, चाय तथा coffee means tea and coffee में मेन कंपोनेंट कैफीन पाया जाता है। चाय में और कॉफी का मेन जो कंपोनेंट है उसमें कैफीन पाया जाता है। मीन्स फोर्टीन्थ का सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको अगर वीडियो हमारा शुरू से लेकर लास्ट तक वॉच करें, प्लेलिस्ट में वीडियो दिया गया है या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पार्ट वन का हम केमिस्ट्री का वीडियो दे दिए हैं और फिजिक्स का हमारा प्लेलिस्ट में जाके सब वीडियो आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आते हैं फिफ्टीन की ओर। लकड़ियों के जलने से निकलने वाली मुख्य गैस है। लकड़ी, जब लकड़ी जलता है उससे जो मेन सा मेन जो है गैस कौन सी निकलती है आपको बताना है। जब लकड़ी जलता है उससे मेन गैस, मुख्य गैस जो है वो कौन सा निकलता है। ऑप्शन ए कार्बन मोनोक्साइड, इसको बोलते हैं CO। Option B sulphur dioxide, इसको बोलेंगे SO2। Option C carbon dioxide, इसको बोलते हैं CO2। और ऑप्शन डी मैथेन, इसको बोलते हैं मीथेन को CH4। अब देखिए बताना है लकड़ी जो जब जब जलता है उससे कौन सी गैस निकलती है। उसका सबसे समझिए, लकड़ी मतलब क्या हो गया, आपको समझने वाली बात है कि जब जलता है, बर्न होता है लकड़ी, तो उससे जो है कौन सी गैस निकलती है। देखिए लकड़ी को बोलते हैं इसमें वुड कहा जाता है, ठीक है। तो वुड जो लकड़ी होता है, ठीक है, बर्न ऑफ वुड, ठीक है, कौन सी मेन गैस उससे क्या होता है, निकलता है। क्या बताया कि ऑप्शन आपको carbon monoxide, sulphur dioxide, carbon dioxide और मीथेन। ध्यान दीजिएगा लकड़ी जब जलता है उससे निकलने वाली गैस आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है, इसको बोलते हैं CO2 कहा जाता है।
मींस लकड़ी जलने से निकलने वाली मेन गैस जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड होता है। मींस फिफ्टींथ का आपका यहाँ पे सी वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब भी एग्जामिनेशन में आएगा इसको भी कर दीजिएगा फिफ्टींथ को भी भी आई। लकड़ी से जलने वाली मेन गैस जो है उसको कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, मीन्स फिफ्टींथ का आपका सी वो करेक्ट आंसर होगा। आज का देखिए लास्ट क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर, और ये भी देखिए आपका भी वी आई कर दीजिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। एग्जाम में कितना बार पूछा गया हम इसे नहीं कर सकते हैं। देखिए कहता है आपको राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला, इसको बोलते हैं NCL, national chemically national chemical laboratory. क्या बोलेंगे? राष्ट्रीय नेशनल केमिकल लेबोरेटरी स्थित है। मतलब ये किस जगह में राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला स्थित है, अवस्थित है, उस प्लेस का आपको नाम बताना है। ऑप्शन ए नई दिल्ली, क्या नई दिल्ली में स्थित है? ऑप्शन बी बेंगलोर, क्या ये बेंगलोर में स्थित है? ऑप्शन सी पुणे, क्या ये पुणे में स्थित है? और ऑप्शन डी पटना, क्या ये पटना में स्थित है? तो क्या बता, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला ने, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी स्थित है, किस जगह में स्थित है? नई दिल्ली, बेंगलोर, पुणे, पटना। ध्यान दीजिए जब रासायनिक प्रयोगशाला के बारे में बात किया जाए, लेबोरेटरी के बारे में बात किया जाए, तो लेबोरेटरी आपका पुणे में स्थित है। मीन सिक्सटींथ का सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा कि राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला पुणे में स्थित है। ध्यान दीजिएगा पुणे कहाँ पे है, ध्यान दीजिएगा पुणे ये महाराष्ट्र में स्थित है। Maharashtra is a state situated in Pune, Pune is a city. तो पुणे क्या है, ये महाराष्ट्र में स्थित है। ओके फ्रेंड्स, आपको पूरा वीडियो समझ में आया होगा। अगर लास्ट तक सब्सक्राइब, अगर फर्स्ट टाइम चैनल सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन अवश्य प्रेस कर दें। Okay, thank you.